हेलो, हाँ जी, तो अब हम indifference curve पे आ चुके हैं और अभी तक हमने जो indifference curve में समझा, सबसे पहले हमने समझा कॉन्सेप्ट ऑफ indifference curve. सबसे पहले हमने समझा कॉन्सेप्ट ऑफ indifference curve और उसके बाद हमने समझा प्रॉपर्टी ऑफ indifference curve और हमने अलग-अलग सिचुएशन में indifference curve किस तरीके से ड्रॉ होता है उन चीज़ों को भी हमने लास्ट क्लास में डिस्कस किया था। अब हमारा क्वेश्चन है explain the consumer equilibrium with the help of indifference curve, मतलब कि उपभोक्ता संतुलन के बारे में बताना है हमें indifference curve के थ्रू। तो सबसे पहले आपका क्वेश्चन यही आ जाता है कि सर ये indifference curve से consumer equilibrium किस तरीके से होगा। तो इस चीज को समझने के लिए आपको सबसे पहले बजट लाइन को समझना होगा। देखिए consumer equilibrium की अगर बात कर रहे हैं तो consumer equilibrium किसे कहते हैं? एक वो सिचुएशन जब कंज्यूमर अपने लिमिटेड इनकम को different kinds of goods and services पर इस तरीके से एक्सपेंस करता है कि उसको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है। एक छोटे से एग्जांपल से आप जरा समझिएगा। मान लीजिए आपके पास में 500 रुपीज है और आपने प्लान किया है कि इससे आप एक टी शर्ट लेकर के आएंगे, तो आप रैंडमली कोई भी टी शर्ट आप आंख बंद करके सिलेक्ट नहीं करोगे। जाहिर सी बात है पहले आप अपने बजट के अकॉर्डिंग देखोगे कि बेस्ट मार्केट कौन सी है, फिर आप उस मार्केट में जाएंगे, देन उस मार्केट में भी आप ऐसे ही कोई टी शर्ट नहीं उठा लेंगे, आप दो चार दुकानों पे जाएंगे और आप ऑप्शंस को देखेंगे। जब फाइनली आप ये रियलाइज कर लेंगे कि मेरे इस 500 रुपीज में इससे बेस्ट मुझे नहीं मिलेगा, अगर आपको फिर भी लगे और आपके कान में कोई आके फिर भी बोल दे यार 500 में वहां पर तो इससे भी अच्छा मिल रहा है, तो आप उसी टाइम छोड़ के भाग जाओगे वहां पर। क्योंकि कंज्यूमर का नेचर और बिहेवियर ही ऐसा होता है कि कंज्यूमर अपने लिमिटेड इनकम से चाहता है कि जितना ज्यादा सेटिस्फेक्शन लेवल मिल सके वो उसको मिल जाए। मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन की तरफ कंज्यूमर जाता है। और जब आप, जब आपको ये रियलाइज होगा कि भैया अब इससे बेस्ट आपको नहीं मिल सकता, आपने सबको ढूंढ लिया, सारे ऑप्शन को कंपेयर कर लिए, जब आपको रियलाइज हो गया कि अब इससे बेस्ट आपको और कुछ भी नहीं मिल सकता है, तो उस सिचुएशन में आप फिर उसको बाय करने का डिसीजन लेते हैं। और जब भी आप किसी चीज को बाय करने का डिसीजन लेते हैं वो सिचुएशन ही consumer equilibrium होता है और उसमें किसी भी तरीके के चेंजेस को आप एक्सेप्ट नहीं करेंगे। ठीक है जी, क्लियर है?
तो सबसे पहले आप बताइए यहाँ पर कि consumer equilibrium का मतलब समझ में आया या नहीं आया। तो ये एक चीज आपके सामने है, ये लिख रहा है आपका consumer equilibrium के बारे में। When the consumer spends his income on different goods in such a way that he gets the maximum satisfaction, he is said have to reach the equilibrium position. Consider a consumer who is trying to maximum maximize his utility. ठीक है जी, क्लियर है। तो consumer equilibrium का पहले आपको मीनिंग समझ में आ गया। तो आप पूरे दिन भर में जितनी बार भी कोई भी चीज खरीदने का आप डिसीजन लेते हैं, वो सारी सिचुएशन आपके लिए एज अ consumer equilibrium होता है। इवन अगर आप कोई सामान खरीदने गए और आपके एक रुपए आपका चेंज बच रहा है उनके ऊपर, उन्होंने कहा जी एक टॉफी निकाल लो, तो आप उस एक टॉफी को भी रैंडमली नहीं निकाल लोगे, कोई सी भी दे दो, नहीं, उसमें भी आप एक सेकंड के लिए आप कंफ्यूज जरूर हो जाएँगे कि भैया कौन सी निकालें। आपको फिर आपको रियलाइज होगा कि यार ये ज्यादा मुझे सेटिस्फाइड करेगा, तो आप उसको विड्रॉ करोगे। तो कंज्यूमर का नेचर ही ऐसा होता है कि वो अपने लिमिटेड इनकम को different kinds of goods and services पर एक्सपेंस करते टाइम पर हर बार इस चीज को देखता है कि उसको उससे मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है या नहीं मिल रहा है उस गिवन इनकम में, और उसको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है तो वो बाय करने का डिसीजन लेता है और वही डिसीजन उस समय उसका consumer equilibrium की सिचुएशन क्रिएट करता है। क्लियर है? अभी सुबह सुबह आप उठे और बाहर शॉप से जो भी सामान आप लेकर के आए हो वो आपका consumer equilibrium की सिचुएशन थी। क्लियर है? तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ये चीज समझ में आ गई कि consumer equilibrium किसे कहते हैं। देखिए बारह बच्चे इस समय हैं और अगर आपको कोई डाउट है, क्लियर है नहीं है, आप चैट के थ्रू आप बोलते रहेंगे। क्लियर है? ऑडियो के थ्रू भी आप अपने डाउट पूछ सकते हैं। टॉपिक से हट करके कोई बात है आपकी तो क्लासेस के बाद मैं आपके पांच मिनट आपको मैं दूँगा, पांच दस मिनट पंद्रह मिनट जितना भी आप चाहते हैं वो लीजिएगा, पर क्लासेस को ऑफ करने के बाद हम दूसरी चीजों पर डिस्कशन करेंगे। ठीक है? लेकिन अभी क्लास के दौरान सिर्फ to the point topic oriented ही कोई डाउट है तो आप जो है हैंड रेज कर सकते हैं, आप पूछ सकते हैं, आप कमेंट कर करके क्लियर हैं बोल सकते हैं। ठीक है जी? आपका पार्टिसिपेट होना, पार्टिसिपेशन आपका जब तक नहीं होगा तब तक क्लास में मजा नहीं आएगा। ये समझ में आपको आया पहले consumer equilibrium किसे कहते हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं हम यहां पर। अब consumer equilibrium के लिए तो भैया आपको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन चाहिए। अब सेटिस्फेक्शन तो देख करके आँखों से नहीं मिल जाता है, आँखों से संतुष्टि तो नहीं मिलती ना, उसके लिए आपको क्या करना पड़ता है, कंजम्पशन करना पड़ता है। और कंजम्पशन तो ऐसे होता नहीं है, कंजम्पशन तो भैया खरीदना पड़ता है। ठीक है? तो आप consumer equilibrium की बात आ पड़ी है तो जाहिर सी बात है मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल की बात है, और मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल की बात भी बाद में आती है, उससे पहले बात आती है आपके बजट के ऊपर कि आपका बजट है भी या नहीं है उस चीज को लेने के लिए। तो इसलिए सबसे पहले आप जो है कॉन्सेप्ट समझेंगे बजट का। तो मैं इसको आगे कंटिन्यू करूँगा, उससे पहले आप बजट के बारे में समझ लीजिए कि बजट क्या है। देखिएगा, एक के एक पहले टेबल से समझने की कोशिश करते हैं बजट के बारे में। यहां पर एक कॉम्बिनेशन लेते हैं।
ठीक है ना। और इस कॉम्बिनेशन को दो जगह पे खर्च कर रहे हैं, एक गुड्स एक्स है, आप कह सकते हो जी एप्पल है, और एक वाई है, आप कह सकते हैं इसको बनाना है। तो दो तरीके के आपके पास में गुड्स है। तो और आपकी इनकम भी मैं बता देता हूँ, कंज्यूमर की जो इनकम है, जो बजट है, ये इनकम चलिए मैं आपके रख रहा हूँ यहाँ पर दस रुपये। कंज्यूमर की इनकम कितनी है, दस रुपये है। और अगर एप्पल है तो उसका प्राइस भी होगा, ये टू रुपीज़ का एक एप्पल है और ये एक रुपये का एक बनाना है। बात करते हैं कॉम्बिनेशन की। तो सबसे पहले पहले कॉम्बिनेशन आप बताइए कि अगर आप अपने दस रुपये को एप्पल पे खर्च कर देते हो, मतलब पांच एप्पल अगर आप ले लेते हैं, ठीक है, या फिर चलिए अगर आप यहाँ पर कोई भी एप्पल नहीं लेते हैं, सारे पैसा आप बनाना पे खर्च कर देते हैं, तो कितने बनाना ला पाओगे आप? दस बनाना ला पाओगे। तो आपका बजट कितना हुआ? बजट देखते हैं जरा, यहाँ पर बजट आपका साथ साथ देखते चलेंगे। बजट तो सबसे पहले हम बात करते हैं बजट के लिए कि आपके पास में एप्पल कितना है। एप्पल की जीरो क्वांटिटी है और एक एप्पल दो रुपये का है, प्लस दस क्वांटिटी बनाना की बनाना आपका एक रुपये का है। तो बजट में कितना आपका आया? ये आपका दस रुपये का आपका बजट आ गया। बजट कितना आया जी आपका? दस रुपये का बजट आ गया, ठीक है। अब हम यहाँ पर बात करते हैं, अब हम यहाँ पर बात करते हैं बी पॉसिबिलिटीज के ऊपर कि बी पॉसिबिलिटीज में मान लो आप जो है एक एप्पल ले लेते हैं, तो आपके जो है दो रुपए वो एप्पल पे चले गए। अब आपके पास में रिमेनिंग इनकम बची कितनी? रिमेनिंग इनकम आपके पास में आठ रुपए बची हुई है। तो अब आप यहाँ पर आठ रुपए इस पर खर्च करेंगे तो एक, एक रुपए का, तो यहाँ पर आपके पास में आठ क्वांटिटी आ जाएगी। आइए बात कर लेते हैं बजट के ऊपर आपके। तो बजट के ऊपर क्या हुआ आपके साथ में कि आपने एक लिया एप्पल जो कि दो रुपये का है और प्लस आपने लिया आठ बनाना जो कि आपका एक रुपये का है। तो टोटल आपका बजट कितना हुआ? बजट आपका दस रुपये हुआ है। तो बजट आपका दस रुपये यहाँ पर भी खर्च हो रहा है, ठीक है। चलिए एक और एग्जाम्पल लेते हैं। मान लीजिए यहाँ पर अगर आप दो एप्पल ले रहे हैं तो चार रुपये तो आपके यहाँ चले गए, और जब चार रुपये आपके यहाँ चले गए हैं तो आपके दस रुपये की इनकम में से जो रिमेनिंग इनकम बची है छः रुपये, तो आप दूसरी गुड्स पर आप इसको खर्च करेंगे, एक एक रुपये का है तो छः रुपये खर्च करेंगे तो छः आएगा। यहाँ पर भी अगर मैं आपके बजट की बात करूँ तो यहाँ पर आपने दो यूनिट ऑफ एप्पल लिए, ईच यूनिट दो रुपये का है तो चार रुपये यहाँ पर, और सिक्स यूनिट एक यूनिट एक का, तो यहाँ पर भी आपका बजट कितना हुआ? दस रुपये ही आपका बजट हुआ है, ठीक है जी। चलिए अगर आप यहाँ पर तीन एप्पल ले लेते हैं तो एक एप्पल दो रुपये का है और तीन एप्पल में मतलब आपके छः रुपये चले जाने हैं और बचेंगे चार रुपये, तो यहाँ कितना आएगा चार। इस तरीके से बजट आपका यहाँ पर भी दस रुपये जाएगा क्योंकि तीन और ईच आपका दो का अच्छा है और प्लस चार और ईच आपका एक का है, तो दस रुपये आपकी इनकम हुई। ठीक है जी, क्लियर है। और इसी तरीके से चलते जाएँगे आप और यहाँ पर आपके पास में चार ले लेंगे अगर आप तो आठ रुपये खर्च हो गए, दो रुपये में तो यहाँ पर आपको दो ही मिलना है, तो आप यहाँ पर चार और ईच आपका दो आठ रुपये और दो एक एक रुपये का, तो यहाँ पर भी दस रुपये का ही आपका बजट हुआ है। अब आप बात करें एफ की, तो पाँच अगर ले लेंगे तो भैया सारे पैसे तो एप्पल पे चले गए, इसके लिए जीरो बचेगा आपके, इस पर जब कुछ खर्च ही नहीं कर पाओगे उसकी क्वांटिटी जीरो आएगी। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ कि अगर आपने पाँच ये ले लिया तो पूरी इनकम खर्च होगी और जीरो और एक के हिसाब से तो कुछ मिलेगा ही नहीं आपको, तो यहाँ पर दस रुपये, तो ये आपका क्या आ गया, ये आपका जो है बजट है। तो यहाँ पर मैंने एक शेड्यूल से समझाने की कोशिश की है बजट के अंदर, क्या ये समझाने की कोशिश की गई है कि आप अपने बजट से किसी एक पर्टिकुलर स्पेसिफिक गुड्स पे पूरा बजट खर्च नहीं करते हो, उसको different kind of goods and services पे खर्च करते हो। यहाँ पर हमने दो तरीके के गुड्स लेकर इसको समझने की कोशिश की। दूसरी बात आपने ये भी समझा कि एक पर अगर खर्चा बढ़ेगा तो जाहिर सी बात है बजट कम रहेगा, तो दूसरे पर कम खर्चा होगा तो दूसरे की क्वांटिटी आपकी डिक्रीज हो जाएगी। अगर मैं इसको ग्राफ से रिप्रेजेंट करूं, क्योंकि अभी हमें बहुत कुछ सीखना है, बहुत कुछ समझना है, और आपका जो है ना पूरे micro economics में, खैर मैं तो नहीं कहूँगा कॉम्प्लिकेटेड है, बट स्टूडेंट को जो लगता है सबसे कॉम्प्लिकेटेड जो चैप्टर है पूरे micro economics में, इससे मुश्किल कुछ भी नहीं होगा एक स्टूडेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से, वो है आपका indifference curve. लेकिन पूरी कोशिश है कि बेहतरीन तरीके से समझा पाऊँ आपको और आप अच्छे से सेटिस्फाइड हो और अच्छे से अपना आंसर भी आप कर पाएँ। लेकिन अभी तो बहुत कुछ स्टार्ट होगा, बट फिलहाल ऐसे नहीं कि सब कुछ एकदम से एकदम से हमें नहीं करना। चलिए ये आपका यहाँ रख देते हैं, ठीक है जी। ये समझने के टाइम पर थोड़ा बड़ा बड़ा ठीक था, अब आपको समझ में आ चुका है। थोड़ा समय दीजिए इसको मैं थोड़ा ठीक कर लूँ। ठीक है, हाँ जी, शो हो रहा है आपको ये?
ठीक है जी, चलिए अब बात करते हैं बजट लाइन की। अब जब हम बजट लाइन की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर देखेंगे आप, एक पहले हम ग्राफ बनाते हैं। क्यों करना पड़ रहा है हमें ये सब? क्योंकि आप एक consumer equilibrium की बात कर रहे हो, और जब आप consumer equilibrium की बात कर रहे हो तो बिना कंज्यूमर का सेटिस्फेक्शन देखे तो आप इक्विलिब्रियम पे जा ही नहीं सकते हो। जब तक आपको कंज्यूमर का मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन नजर ना आ जाए तो आप कैसे कह दोगे consumer equilibrium में है? और सेटिस्फेक्शन लेते समय में कंज्यूमर तो भैया अपने बजट के अकॉर्डिंग खर्च भी करेगा और उसको सेटिस्फेक्शन लेवल भी मिलेगा। तो दोनों बातों को ध्यान रखना है, सेटिस्फेक्शन का भी और उसके बजट का भी। ठीक है, अब जाहिर सी बात है, अब अगर आप इस बात को समझने की कोशिश करो, यहाँ पर अगर आप समझने की कोशिश करते हैं, देखिएगा जरा आप इस बात को समझने की आप कोशिश करो क्या कि ये इंसान कहता है कि मुझे maximum satisfaction level Ferrari car पे मिलता है, फरारी कार पर मुझे, मैं इक्विलिब्रियम में आऊँगा, तो आप तो इसकी बात को मजाक में ले लेंगे आप, क्योंकि आप देख पा रहे हैं इसको कि इसकी स्थिति नहीं है इस गाड़ी को ड्राइव करने की, चलाने की। तो जब कोई चीज़ ये यूज़ ही नहीं किया इसने तो इसको कैसे मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल मिल गया और कैसे ये इक्विलिब्रियम में आ गया? तो कोई इस प्रकार का व्यक्ति बोलता है मैं फरारी कार पर मेरा इक्विलिब्रियम होता है, मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है, उसके लिए उसका यूज़ करना भी तो जरूरी है, और आप तो उसको यकीन ही नहीं करोगे क्योंकि भैया उसका बजट तो आपको नजर आ नहीं रहा है। तो इस सिचुएशन में तो आप जो है इसको इक्विलिब्रियम का स्टेज नहीं कह सकते हो ना, क्योंकि ये तो इसके बजट से कहाँ चला गया, इसके बजट से बाहर साफ साफ नजर आ रहा है आपको। तो इसलिए बजट को देख करके ही तो हमें पता लगेगा कि भैया इसका मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल हो भी रहा है या नहीं हो रहा है। इसलिए बजट लाइन आपके लिए समझना बड़ा जरूरी है। ठीक है, मेरी बात समझे नहीं समझे, क्लियर है? तो खैर उस चीज़ को यहाँ पर एक्सप्लेन करते ज़्यादा बेटर होता। मेरी बात समझे? तो बजट के बारे में मैं पहले आपको समझा रहा हूँ, तो आप आइए देखिएगा। अब सबसे पहले आप इस चीज़ को जरा समझिए कि एक मैं यहाँ पर ओरिजिन है, वाई एक्सिस है, एक्स एक्सिस है और गुड्स एक्स हो गया, और यहाँ पर goods Y हो गया। ठीक है, क्लियर है। और अगर आप देखेंगे बजट लाइन तो मार्क करते हैं पॉइंट पहले हम एक्स को, एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार और ये पाँच, और वाई एक्सिस में हम दो से इसको काउंट कर लेते हैं, दो चार छः आठ और दस। चलिए अगर हम इसको सॉल्व करते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल क्या है, ए पे क्या है, जीरो और दस, तो जीरो और दस है, तो जीरो एक्स का और ये दस, तो आपका ये, ये वाला पॉइंट है आपका, जिस पर मैं ये लिख सकता हूँ आपका कि zero unit of X, zero unit of X plus ten unit of Y commodity equals to दस रुपये का बजट। वही बात मैं इस पर यहाँ पे लिख सकता हूँ। ठीक है, ए हो गया, ये ए पॉइंट हो गया। अब मैं बात करता हूँ बी पॉइंट की, तो बी पॉइंट पर क्या है आपका, एक और आठ है, तो बी पॉइंट पर क्या है, एक पर एक्स एक है और ये आठ है, तो ये बी पॉइंट है जहां पर आपको पता लग पा रहा है कि एक्स की एक यूनिट है और आठ यूनिट आपकी वाई की है और दस रुपये का बजट है। इसी तरीके से आपके पास में दो पर आपका छः है, तो यहाँ पर सी पॉइंट है, दो पर छः, सी पॉइंट है, और ये आपका क्या है, दो यूनिट है और एक दो का है और प्लस छः और एक एक का है, तो दस रुपये। और इसी तरीके से आपके पास में तीन पर आपका चार है, तो तीन पर चार, ये आपका डी हो गया, जहाँ पर तीन है और चार आपका ये है, तो दस आपका हो गया। और ई पर आपके पास में चार पे आपका दो है, तो ई पर चार यूनिट पर दो आपका ये हो गया, तो ये आपका ई हो गया, चार यूनिट और दो यूनिट आपका ये है, और इस तरीके से दस रुपये आपका हो गया। और एफ पर क्या है आपके पास में, आपके पास में एफ पर पाँच यूनिट ये है, एक दो का, और जीरो यूनिट आपका ये है, तो दस रुपये आपका ये हो गया। क्लियर है। अब आप क्या करें, इस लाइनों को आप जो है एक बार कनेक्ट कर दें, इस लाइन को आप जो है कनेक्ट कर दीजिए एक बार। तो आप ये जो ग्रीन लाइन देख रहे हैं ना, ये आपकी बजट लाइन है। ये बजट लाइन क्या बता रहा है, ये आपके डिफरेंट कॉम्बिनेशंस के बारे में बता रहा है। ये डिफरेंट कॉम्बिनेशन के बारे में बता रहा है जिस कॉम्बिनेशन को एक कंज्यूमर अपने गिवन इनकम से बाय कर सकता है, कैन अफोर्ड, एक कंज्यूमर इसको अफोर्ड कर सकता है। तो इस बजट लाइन पर अगर कंज्यूमर किसी भी बंडल का अगर कंजम्पशन करता है बजट लाइन के ऊपर, तो इसमें उसकी पूरी इनकम का यूटिलाइजेशन होगा, उसकी पूरी इनकम खर्च हो रही है। इनकम दस रुपये रखा था ना मैंने, पूरा दस रुपये खर्च हो रहा है नहीं हो रहा है। तो बजट लाइन, लाइन क्या बताता है, ये बजट लाइन मैं बात कर रहा हूँ इस बजट लाइन की।
ये बजट लाइन जो ग्रीन कलर में है, जो ये ये बजट लाइन क्या बताता है? ये बताता है कि एक consumer different kinds of goods and services के डिफरेंट कॉम्बिनेशंस को अफोर्ड कर सकता है और यहाँ पर उसकी पूरी इनकम का फुल्ली यूटिलाइजेशन होगा। समझे? दूसरी बात, क्या मैं इस बजट से, क्या मैं इस बजट के अंदर अगर मैं किसी पॉइंट की बात करूँ तो यहाँ पर मेरे पास में x की चार यूनिट जा रही है, तो मतलब कि आपके पास में आठ रुपए और y की एक, सॉरी x की यहाँ पर एक यूनिट है, तो x की एक यूनिट मतलब दो रुपए और ये आपका चार, तो चार, तो छह रुपए खर्चा हो रहा है। कितना खर्चा हो रहा है यहाँ पर? यहाँ पर उसका छह रुपए खर्च हो रहा है, हो रहा है या नहीं हो रहा है? तो मतलब बजट लाइन के अंदर कोई पॉइंट ही बताता है कि कंज्यूमर अपने स्ट्रेंथ से जो वो बाय कर सकता है, अपनी कैपेसिटी से कम खर्च कर रहा है। बजट लाइन के अंदर भी किसी भी पॉइंट को, किसी भी कॉम्बिनेशन को वो बाय कर सकता है। मान लो ये जी कॉम्बिनेशन है, तो कंज्यूमर कैन अफोर्ड, कंज्यूमर इसको भी अफोर्ड कर सकता है और बजट लाइन के ऊपर भी कोई भी पॉइंट है उसको अफोर्ड कर सकता है। तो बजट मतलब कंज्यूमर की रेंज, कंज्यूमर कहाँ तक पहुँच सकता है, इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं बजट लाइन, इसको हम कहते हैं। तो कंज्यूमर आप देखेंगे यहाँ पर आपके यहाँ तक उसकी रीच है, यहाँ तक कंज्यूमर पहुँच पाएगा। तो कंज्यूमर इस सारे बजट लाइन को भी ले सकता है, इसके अंदर के किसी भी पॉइंट्स को कंज्यूमर कैन अफोर्ड, इसको भी कंज्यूमर अफोर्ड कर सकता है, क्योंकि यहाँ पर तीन यूनिट जा रहा है तो छः रुपये आपका यहाँ खर्च हो गया, दो यहाँ पर, तो कंज्यूमर के आठ रुपये ही खर्च हुए हैं, तो कंज्यूमर इसको भी अफोर्ड कर सकता है। तो कंज्यूमर क्या क्या कर सकता है? एक बजट लाइन के किसी भी कमोडिटी को बाय, बंडल को बाय कर सकता है, बजट लाइन के अंदर किसी बंडल को बाय कर सकता है, लेकिन इस बजट लाइन के बाहर किसी बंडल को बाय वो नहीं कर पाएगा, उसकी कैपेसिटी, उसकी क्षमता नहीं है। मान लो अगर वो चाहे कंज्यूमर कि किसको बाय करना, इस बजट लाइन के बाहर कोई एक पॉइंट रख लेते हैं, चलिए के बाहर ये रेड कलर का पॉइंट रख दिया, तो यहाँ पर आप देखिएगा कि एक्स की कितनी यूनिट है, रेड की मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ समझा देता हूँ। तो आपके पास में देखिएगा एक्स की कितनी यूनिट है, चार, तो चार यूनिट है और एक दो रुपये का है, तो आठ रुपये खर्चा तो ये हो गया। और वाई की कितनी यूनिट है, वाई की छः यूनिट है, तो एक यूनिट एक रुपये का है, तो आपका छः रुपये खर्चा यहाँ आ गया। तो चौदह रुपये कहाँ से खर्च कर सकता है जबकि उसकी इनकम कितनी है, दस रुपये। तो बजट लाइन के बाहर किसी भी पॉइंट को consumer can not be afford, consumer उसको अफोर्ड नहीं कर सकता है। ये बात आपको समझ में आपको आए नहीं आए बताइए जरा मुझे, कोई डाउट किसी बच्चे को डाउट है तो भैया पूछिए जरा। क्लियर है? तो बजट लाइन के बारे में आप समझ पाए? बजट लाइन के बारे में और भी बहुत सारी बातें हैं समझने के लिए, पहले आपको ये समझ में आ गया और आपको कुछ बातें हैं जिसको हम समझते हैं। सबसे पहले मैं बजट की बात करूं तो आपने बजट लाइन में ये समझा, ये आपका ओरिजिन है, ये आपका वाई एक्सिस है, ये आपका एक्स एक्सिस है।
ये आपका बजट लाइन है, ठीक है जी, और इस पर डिफरेंट कॉम्बिनेशन है। दूसरी बात, बजट लाइन के ऊपर आप ये भी बात समझ सकते हैं, क्या ये सिचुएशन का, ये किस सिचुएशन को बता रहा है, ये इस सिचुएशन को बता रहा है ये इस सिचुएशन को एक्सप्लेन कर पा रहा है। जनरली बजट लाइन को हम ए बी लाइन से रिप्रेजेंट करते हैं। ये बता रहा है कि भैया एक कंज्यूमर जिसका अपने बजट से बाहर वो चीज़ों को देख पा रहा है, बस वो उसके बजट में नहीं आता है। तो ये जो है इसके लिए ये बजट लाइन के बाहर वाले पॉइंट को बता रहा है। ये अगर सिचुएशन देखें, एक अमीर आदमी, पैसा ही पैसा, इस पर किसी चीज़ की कोई कमी नहीं है, इसका बजट अच्छा है, बहुत अच्छा बजट है इसका। वाई ओरिजन और एक्स एक्सिस, ठीक है जी। तो यहाँ पर आपके पास पे इसका ये बजट है, तो काफ़ी अच्छे बजट को यहाँ पर ये रिप्रेजेंट कर रहा है। तो अगर आप सॉल्व करते हैं तो ये ए बी बजट है, ये आपका वाई गुड्स है, ये आपका एक्स गुड्स है। तो ये क्या बता रहा है, ये अंदर किसी एक पॉइंट को बता रहा है कि भैया इनकम इसकी यहाँ तक की है, बट वो कहाँ पर कंजम्पशन कर रहा है, कंजम्पशन उससे बिलो कर रहा है वो। तो ये इस बात को रिप्रेजेंट करता है। मेरा जनरली मेरा मानना है कि एज अ रैशनल कंज्यूमर एक मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल के लिए तो आपको भैया अपने पूरे बजट का इस्तेमाल करना पड़ेगा, तभी मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल मिलेगा। क्लियर है? तो यहाँ पर दूसरी बात यह है कि आपको यहाँ पर इसके बाहर जा नहीं सकते, इससे अंदर आप रहोगे तो इससे बेटर ऑप्शंस आपके गिवन इनकम में है, आपके इनकम में इससे बेहतर आप जा सकते हो क्योंकि आपके ऐसे पैसे बच रहे हैं। इसलिए कंज्यूमर अपने बजट लाइन पे रह करके इक्विलिब्रियम में आता है। इस बात को तो अभी तक समझ चुके हो आप। क्लियर है जी? पहले मैं आपको इक्विलिब्रियम की सिचुएशन समझा देता हूँ, देन फिर मैं बजट लाइन में कुछ चेंजेस होंगे। कई बार होता है कि गुड्स के प्राइस में चेंज आता है, कई बार होता है कंज्यूमर की इनकम में चेंज होता है, तो बजट पे क्या फर्क पड़ता है ये एक अलग चर्चा है, इसको हम अगली क्लास में लेकर के आएंगे। लेकिन अभी मैं पहले आपका जो सवाल स्टार्ट किया है उस सवाल को मैं आपको अंत तक पहले पहुंचा दूं। ये समझ में आ गया आपको? तो चलिए अब बात कर लेते हैं भैया consumer equilibrium की। हाँ, ये रहा consumer equilibrium. जरा समझते हैं यहाँ पर क्या होगा। तो सर सबसे पहले तो बात कर लेते हैं हम यहाँ पर एक consumer equilibrium की, जिसमें कि भैया कंज्यूमर के बजट का देखना बहुत जरूरी है। बिना उसके बजट को देखे आप नहीं बता सकते हो कि वो इक्विलिब्रियम में है। तो यहाँ पर एक वाई एक्सिस है जो पॉजिटिव है, ओरिजिन है, और एक आपका एक्स एक्सिस है, ठीक है। और उसके इनकम को रिप्रेजेंट करने के लिए आपको एक बजट लाइन लेना होगा। ये एक बजट लाइन है।
ठीक है जी, ये क्या है, बजट लाइन है। अब यहाँ पर आपके पास पे नीचे गुड्स एक्स है और वाई एक्सिस पर मैंने यहाँ पर रखा हुआ है आपका गुड्स वाई। ठीक है, और ये तो हो गया उसके बजट को बताता है, कंज्यूमर इससे बाहर नहीं जा सकता है। और बजट लाइन को ऑलवेज हम जो जनरली जो रिप्रेजेंट करते हैं, आप किसी भी नाम से रख सकते हैं, कोई इससे दिक्कत नहीं है। ए बी बजट लाइन है। अब बात करते हैं कंज्यूमर के सेटिस्फेक्शन की। तो कंज्यूमर के जो सेटिस्फेक्शन है जी, वो एक indifference curve रिप्रेजेंट करता है। कंज्यूमर का सेटिस्फेक्शन लेवल कौन रिप्रेजेंट करता है? कंज्यूमर का सेटिस्फेक्शन लेवल एक indifference curve रिप्रेजेंट करेगा। तो एक indifference curve की अगर मैं बात करूं तो ये आपके पास में एक आईसी कर्व है, आईसी वन। बट कंज्यूमर का satisfaction level different different satisfaction level को रिप्रेजेंट करने के लिए क्या चाहिए? डिफरेंट डिफरेंट हमें आईसी चाहिए, क्योंकि different IC curve different satisfaction level को रिप्रेजेंट करता है। ठीक है जी, एक हमारे पास में ये एक आईसी कर्व है, आईसी कर्व टू, और भी डिफरेंट सेटिस्फेक्शन लेवल को हमारे पास में रिप्रेजेंट करता है। ये आईसी थ्री है। और आप indifference curve के बारे में अच्छे से जानते हैं और समझते हैं क्या, higher indifference curve represents higher level of satisfaction. ऊंचा अनादिमान वक्र ऊंचा वक्र ऊंचे संतुष्टि के स्तर को बतलाता है, बताता है, व्यक्त करता है। अब बात करते हैं यहाँ पर हम थोड़ा कलर बनाते हैं, कुछ अलग कलर लेते हैं। चलिए जी, अब देखिएगा indifference curve में एक तो ये ए पॉइंट है, चलिए ये बी पॉइंट है, ये मैं रख देता हूँ इसका नाम सी पॉइंट, इसका नाम मैं रख देता हूँ ई पॉइंट, इसका नाम मैं रख देता हूँ डी पॉइंट, और इसका नाम मैं रख देता हूँ एफ पॉइंट, और इसका नाम मैं रख देता हूँ जी पॉइंट। ठीक है जी, ये कुछ मैंने पॉइंट्स बताए हैं। तो सबसे पहले बताइए, क्या कंज्यूमर जी पॉइंट पर इक्विलिब्रियम में आ सकता है? क्या कंज्यूमर जी पॉइंट, क्योंकि देखो इन कंज्यूमर को इक्विलिब्रियम में आने के लिए जरूरी यह है कि उसको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल मिले, और मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल आपको हायर indifference curve रिप्रेजेंट करता है। क्लियर है, ये बात तो हम समझ चुके हैं। आप बताइए जरा, क्या वो जी पॉइंट पर कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में होगा? अक्षय कह रहे हैं जी नहीं होगा sir, budget line straight line ही होगी हमेशा। हाँ, बजट लाइन के, अच्छा यहाँ पर मेरे से मिश्रा जी ने बजट लाइन के शेप के ऊपर बात करी है, मैं भी इस पॉइंट से फिर बजट लाइन की शेप के ऊपर दोबारा आऊँगा और आपके क्वेश्चंस को लूंगा। हाँ जी, तो यहाँ पर आप बताएं जरा, नहीं नहीं, सब बच्चे नहीं कह रहे। अब क्यों नहीं होगा जी पॉइंट पर consumer equilibrium में? क्योंकि ये तो भैया हायर indifference curve है, और जब ये हायर indifference curve है तो ये higher level of satisfaction level को भी रिप्रेजेंट कर रहा है, तो कंज्यूमर क्यों नहीं होगा इक्विलिब्रियम में? जरा ही बताइए मुझे, आप बताएँ जी। हाँ जी बताइए जरा, क्यों नहीं होगा consumer equilibrium में? क्योंकि जी के लिए इनकम नहीं है, ठीक है, क्योंकि वो उसके बजट से बाहर है। ये तो वही वाली बात होगी फरारी कार वाली, है ना। तो कभी भी जी पॉइंट पे कंज्यूमर तो इक्विलिब्रियम में नहीं हो सकता है। अब बताओ क्या कंज्यूमर डी पॉइंट अफोर्ड कर सकता है? डी को अफोर्ड कर सकता है? यस, इसके बजट के अंडर में आ रहा है, वो डी को अफोर्ड कर सकता है। क्या वो सी को अफोर्ड कर सकता है? भैया बिल्कुल, वो उसके बजट में आ रहा है, वो बजट, क्योंकि भैया बजट लाइन पर किसी भी बंडल को वो बाय कर सकता है, अफोर्ड कर सकता है, ये मैंने अभी बताया बजट लाइन के थ्रू। क्या वो एफ को अफोर्ड कर सकता है? वो एफ को भी अफोर्ड कर सकता है। क्या वो ई को अफोर्ड कर सकता है? वो ई को भी अफोर्ड कर सकता है। तो बताइए कि इनमें से फिर वो किस पर सेटिस्फेक्शन होगा, मतलब किस पर मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल होगा, किस पर इक्विलिब्रियम होगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर जानना भी है और आपको ये चीजें समझनी भी है। क्या मैं आपको बताता हूं जरा एक एग्जांपल से समझिएगा। पांच सौ रुपए का आप एक लोकल मार्केट में टी शर्ट लेने गए, समझिए जरा, आप पूरे पांच सौ रुपए खर्च कर करके आपको एक टी शर्ट मिल रही है और आपको लग रहा है कि भैया इससे बेटर आपको कुछ मिल नहीं सकता है, लेकिन थोड़ी देर बाद आपका दोस्त आपको कॉल करता है उसी समय जब आप ले रहे थे, कह रहे यार वो शोरूम है, ब्रांडेड शोरूम है, एडिडास, रिबॉक के, कैंटाबिल के, उस शोरूम में पाँच सौ रुपये की लगी है, सेल ऑफर है। आप फौरन क्या करोगे? उसको छोड़ दोगे जो लोकल आप चीज़ ले रहे थे, और आप उस मार्केट में आप पहुंचोगे जहाँ पे ब्रांडेड है, क्योंकि उसी बजट में आपको जब उससे ज़्यादा सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है तो कंज्यूमर का मोटिव तो ये होता है मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल गेट करना अपने उसी इनकम से। तो जब आपको उसी इनकम में उससे ज़्यादा मिल रहा है तो आप फिर लोअर पे कैसे आप रुक सकते हो? आप उसको ड्रॉप कर करके आप मैक्सिमम पर जाओगे, यही बात है। तो मेरी बात समझिएगा, सबसे पहले आप देखिएगा सी, सी पॉइंट पर आप एक indifference curve पर हैं, आपका पूरा बजट खर्च हो रहा है, पूरी इनकम आपकी खर्च हो रही है, ठीक है, आपके एफ पर भी पूरी इनकम खर्च हो रही है। तो सबसे पहले आपको सी पॉइंट पर जितना सेटिस्फेक्शन लेवल मिलेगा आपको एफ पॉइंट पर भी उतना ही सेटिस्फेक्शन लेवल मिलेगा। क्यों? क्योंकि ये एक ही indifference curve आईसी वन पर है और same indifference curve represents same level of satisfaction and higher, higher level of indifference curve represents higher level of satisfaction. तो आप देखिएगा यहां पर पूरा बजट खर्च हो रहा है और आप आईसी वन पर हो, यहां पर पूरा बजट खर्च हो रहा है आपका, आप आईसी वन पर हो, यहां पर भी पूरा बजट खर्च हो रहा है आपका, लेकिन आप आईसी टू पर हो। तो सेम बजट में आपको आईसी वन से ज्यादा सेटिस्फेक्शन लेवल तो आईसी टू पर मिलेगा। तो कंज्यूमर उसी इनकम में जब उसको आईसी वन भी मिल रहा है और सेम इनकम में आईसी टू भी मिल रहा है तो वो आईसी वन पर क्यों रहेगा? उसका तो पर्पस है मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेना। तो मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेने के लिए वो ई पर आएगा, इसलिए ये इक्विलिब्रियम पॉइंट हो गया कंज्यूमर का। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है जी? कोई डाउट? क्लियर है जी? समझ में आ गया आपको ये अच्छे से? कोई डाउट? तो ये तो आपका पूरा का पूरा क्या हो गया, ये आपका पूरा का पूरा consumer equilibrium की पूरी थ्योरी हो गई है। क्लियर है? कोई डाउट किसी को? अब एक स्टूडेंट बजट के बारे में कह रहा था, थोड़ी सी बात पर चर्चा करेंगे भैया, बिल्कुल करेंगे चर्चा बजट के ऊपर। बच्चे ने पूछा सर बजट लाइन क्या हमारा ऑलवेज स्ट्रेट लाइन होता है? ये एक अच्छा सवाल था। आइए जरा फिर बजट लाइन के स्लोप पर, मतलब स्लोप पे बात कर चुके हो आप। आप इस चीज को जरा देखिएगा, अगर मैं इसको ड्रॉ करूं तो देखिए, जैसे मैंने एक गेन करा तो कितना सेक्रीफाइस हुआ? दो। फिर एक गेन करा, कितना सेक्रीफाइस हुआ? दो, आठ से छः आ गए। फिर एक गेन करा, कितना सेक्रीफाइस हुआ? छः से चार आ गए, दो। फिर एक गेन करा, फिर कितना सेक्रीफाइस हुआ? दो। फिर एक गेन करा, कितना सेक्रीफाइस हो गया? दो। तो मतलब सेक्रीफाइसिंग रेट हर बार क्या है? सेक्रीफाइसिंग रेट हर बार क्या है? कांस्टेंट रेट से सेक्रीफाइस हो रहा है। और जब भी कोई चीज़ कांस्टेंट रेट से चेंजेस आते हैं वो ऑलवेज स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करता है। मेरी बात समझे? क्लियर है? इस चीज़ को ना मैं ऐसे भी कर सकता था, कैसे? देखिएगा, आप बताएँ जरा, प्राइस ऑफ एक्स क्या है? प्राइस ऑफ एक्स कमोडिटी क्या है? दो रुपए, ठीक है। और प्राइस ऑफ वाई कमोडिटी क्या है? एक रुपए। अब मैं एक काम कर रहा हूं, price of X commodity divided by price of Y commodity, मतलब कि दो रुपए बटे में एक रुपए, तो क्या आया आपका? दो। और दो क्या है? सेक्रीफाइसिंग रेट है। और सेक्रीफाइसिंग रेट को ही हम क्या बोलते हैं? हम इसको स्लोप बोलते हैं। क्या बोलते हैं? स्लोप बोलते हैं। It means slope of budget line, slope of budget line equals to P X upon price of Y commodity. इस बात को आप समझ में आपको आया या नहीं आया? ठीक है, तो अभी तक आपको दो बातें समझ में आनी चाहिए। क्या? यहां पर सबसे पहले आपको ये समझ में आना चाहिए कि स्लोप ऑफ बजट लाइन क्या होता है।
Slope of budget line, slope of budget line आपका होता है price of X upon price of Y, ठीक है। अब स्लोप ऑफ indifference curve क्या होता है, मतलब सेक्रीफाइसिंग रेट को ही स्लोप कहते हैं। स्लोप ऑफ आपका आईसी क्या होता है आपका, तो हम क्या बोलते हैं M R S X Y, यही तो होता है हमारा, ठीक है। तो जब ये टेंजेंट है इस पॉइंट पर, जब ये टेंजेंट है तो ये जो जितना हमारे पास में वाई है उतना ही एक्स है। तो टेंजेंट का मतलब क्या हुआ, दोनों का स्लोप यहाँ पर क्या हो गया, सेम लेवल पे आ गया है। यहाँ पे स्लोप अलग अलग है। अगर बजट लाइन का स्लोप आप यहाँ पर है और indifference curve के लिए आपको ज़्यादा वाई ज़्यादा एक्स चाहिए, ठीक है, तो यहाँ पर स्लोप आपका दोनों का क्या हो गया, दोनों का स्लोप इक्वल हो गया। तो इसलिए आप ये बात कह सकते हो, ये बात लिख सकते हो, आप पूरे हकदार हो कि इक्विलिब्रियम पॉइंट कहाँ होता है। इक्विलिब्रियम पॉइंट वहाँ होता है जहाँ आपका P X upon P Y equals to आपका M M R S marginal rate of substitution of X Y. जब आपका ये रहता है तो कंज्यूमर किस में आ जाएगा, consumer equilibrium में आ जाएगा। तो कंडीशन ऑफ ये consumer equilibrium है। इस बात को आप समझ पाए कि consumer equilibrium की कंडीशन क्या है, P X upon P Y equals to M R S X Y. Sir इस चैप्टर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दो जो एग्जाम में आता है, वो लर्न कर लेंगे। नहीं, लर्न तो आप कुछ नहीं कर पाओगे, वो समझाना ही पड़ेगा, समझना पड़ेगा। और दूसरी बात, एग्जाम तो अभी टाइम है ना आपके एग्जाम में, अभी तो सोल के अभी एडमिशन स्टार्ट हुए हैं। हर चैप्टर के बाद मैं इंपॉर्टेंट दो तीन सवाल लिखवा दूंगा। लेकिन है ना, आप जैसे कि अगला क्वेश्चन ना हमारा, जैसे आप ये समझिएगा, अगर हम इसको नहीं समझेंगे ना तो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, खैर ये भी इंपॉर्टेंट है भैया, ये आ जाता है पेपर में। और जैसे आप इन चीज़ों को फिर नहीं समझ पाओगे आप, ये जो आईसीसी है, ठीक है ना, आप इस बात को आप नहीं समझ पाएंगे कंज्यूमर कंजम्पशन कर्व। तो आप इस चीज़ को आप को समझने के लिए पहले आपको इन चीज़ों को समझना होगा जो आपको समझाया जा रहा है, और ये भी इंपॉर्टेंट है आपके पेपर के लिए। तो जी कंडीशन, बच्चे ने कहा कि जी कंडीशन बताइए सर, क्या कंडीशन indifference curve, कंडीशन क्या है। सबसे पहले आप देखिएगा, मैं और भी indifference curve यहाँ पे ड्रॉ कर सकता हूँ, तो ये डायग्राम खराब हो जाएगा जब आपके पास में फाइल जाएगी तो बेकार रहेगा। मैं एग्जांपल ले लेता हूँ एक अलग पेज पे। देखिए जी, ओरिजिन, वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस। ये क्या आपका गुड्स वाई और ये क्या आपके पास में गुड्स, एक ये आपका बजट लाइन हो गया। और मैं बहुत सारे indifference curve ड्रॉ कर रहा हूँ यहाँ पे। देखिए बहुत सारे indifference curve ड्रॉ करा मैंने, ठीक है। चलिए सबका नाम दे देते, I C one, I C two, I C three, I C four, I C five, I C six, I C seven. अब बताओ कंज्यूमर का इक्विलिब्रियम कहाँ पर होगा? आपको पता है इक्विलिब्रियम की सिंपल कंडीशन क्या है, गिवन इनकम में मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन। तो बताइए इसको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल कहाँ मिलेगा, बताइए। यहाँ पर मुझे मालूम है वो ये भी अफोर्ड कर सकता है, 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 पर जब सेम बजट में ये आपका आई सी वन पर है या आई सी टू का सेटिस्फेक्शन लेवल है, आई सी थ्री का, आई सी फोर, आई सी फाइव, जब उसी बजट में उसको आई सी सिक्स मिल रहा है तो वो I C one two three four five पे कैसे सेटिस्फाइड हो जाएगा, कैसे उसको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल मिल सकता है? तो मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल कहाँ मिल रहा है उसको? इससे बाहर गया तो भैया वो तो बजट से बाहर निकल गया, इसके अंदर आया तो भैया इससे ऊपर वाला जब बेहतर दे रहा है तो उसके अंदर क्यों सेटिस्फाइड होगा? तो कहां पर सेटिस्फाइड होगा? जहां indifference curve क्या है, बजट लाइन पे टेंजेंट है। जहां indifference curve क्या है, बजट लाइन के ऊपर क्या है, टेंजेंट है, जहां पर ये स्पर्श करता है टेंजेंट। तो टेंजेंट का मतलब होता है इक्वल स्लोप, क्लियर है? तो इक्वल स्लोप का मतलब क्या होता है, अभी मैंने आपको बताया कि दोनों का स्लोप इक्वल होने का मतलब आपके पास में ये है कि आपका एक बजट लाइन का स्लोप होता है P X upon P Y और आपका indifference curve का स्लोप होता है आपका M R S X Y. दूसरा कंडीशन क्या है कि indifference curve convex to the origin होना चाहिए, ये बात तो आपको पता ही है कि indifference curve क्या होना चाहिए, कॉन्वेक्स टू द ओरिजिन। अब आइए थ्योरी में क्या है जरा उसको जरा समझ लेते हैं एक बार। टेन ईयर डियर साथ साथ लेके चल रहा हूं मैं आपका, ठीक है। बेसिकली मैं आपका टेन ईयर जो होता है उसको साथ साथ में लेकर के चल रहा हूँ, ये सारे क्वेश्चन टेन ईयर हर चीज़ों से लेकर के बना रहा हूँ आपके में। आप टेन ईयर में देखेंगे सारे क्वेश्चन मेरे मिल जाएंगे आपको। Explain consumer equilibrium using the indifference curve, discuss the effect of the price and income change on the equilibrium. ये तो अभी समझेंगे प्राइस इफेक्ट का इक्विलिब्रियम पे क्या फर्क पड़ेगा, ठीक है। लेकिन फिलहाल अभी आप इस बात को समझिए, पहले consumer equilibrium ऑलरेडी आप समझ चुके हो, ठीक है। अब आप समझिए, we can find out consumer Equilibrium, the combination of wheat and rice which gives the consumer maximum satisfaction by combining the indifference map. आप एक ज़्यादा इंडिफरेंस का बनेगा तो इंडिफरेंस मैप कहते हैं। And the price line, budget line को प्राइस लाइन बोल दीजिए, of the consumer shows the price line A B based on the consumer limited. अगर आप मैं बात कर देता हूँ इतना कुछ, खैर यहाँ पर इसने इनकम कितनी बताई है, 20। चलिए यहाँ पर एक बात ये और कह रहा है साथ साथ, देखिएगा यहाँ पर कहाँ इक्विलिब्रियम डाल रहा है आपका, ये इक्विलिब्रियम की सिचुएशन में कहाँ ला रहा है आपको, पी पॉइंट आपका क्या है, एक इक्विलिब्रियम पॉइंट है जो I C one, I C two और आई सी थ्री और आई सी फोर, आई सी फाइव पर है। ये वही बात कहेगा, suppose in the, uh, process of trial and error the consumer selected the D point. मान लो कंज्यूमर डी पॉइंट सेलेक्ट करता है, this one D point on the price line which also lies on the on indifference curve IC2। ये एक डी पॉइंट कहाँ पर, एक प्राइस लाइन बजट लाइन पर है और IC2 पर है। Having the selected D is find that by the moving to point E on price line he could be better off because E line on the indifference curve IC3, he will therefore reject point D in favor of E, but at E is again find that the point of P. Clear है ना? वो सोचेगा कि यार D पर मैं हूँ, इसी बजट में मैं E पर भी जा सकता हूँ, तो इससे बेटर ऑप्शन है। पर E पर सोचेगा यार उसी बजट में मुझे तो यहाँ पर आपके पास में P भी मिल रहा है जो IC4 पर है, तो सबसे अच्छा क्या है P, उससे बाहर तो जा नहीं सकता क्योंकि उसके बजट से बाहर है। तो IC4 is also open to him, therefore is rejects to E in favor of P. Now having the reached P, he feels as he is at the top of a hill from the where any movement in the either direction leads him only to lower level. The consumer will curve IC4 is uh, tangent and does not cut it. He is the maximized satisfaction. Now we are in the position to state the, uh, the condition in which the consumer maximize satisfaction within the limits. तो आपको ये बात समझ में आई, क्लियर है? तो ये उन्हीं बातों को ये क्या कर रहा है, उन्हीं बातों को ये एक्सप्लेन करता हुआ नज़र आ रहा है। फिर इस बात को समझ में आया या नहीं आया, बताइए ज़रा। कोई डाउट किसी बच्चे को? तो कोई डाउट है किसी बच्चे को तो ज़रूर आप पूछें। अब सवाल यह है कि प्राइस इफेक्ट है तो उससे consumer equilibrium में कैसे आएगा। अब सवाल ये क्या है कि भैया हमारा क्वेश्चन क्या है, प्राइस इफेक्ट से consumer equilibrium में किस तरीके से पहुंचेगा, प्राइस इफेक्ट क्या होता है, सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट क्या होता है, इनकम इफेक्ट क्या होता है, और ये नॉर्मल गुड्स के केसेस में क्या होते हैं, इंफीरियर गुड्स के केसेस में क्या होते हैं, इनकम कंजम्पशन कर्व क्या होता है, और इसका consumer equilibrium पे क्या फर्क पड़ता है। इसको पढ़ने के लिए आपको अगली कक्षा का इंतजार करना है और अगली कक्षा में आगे हम फिर से इसको कंटिन्यू करेंगे। Thank you, thank you so much.